हम लोग का प्रश्ण है दोसो सत्रा के अभाज्य गुड़न खंडी क्या है तो चलिए दोस्तो दोसो सत्रा के अभाज्य गुड़न खंडी निकालते हैं और देखते हैं कि दोसो सत्रा के अभाज्य गुड़न खंडी यानि की प्राइम फेक्टोर्ज क्या होता है तो दोस्तों हम लोग जानते हैं कि सबसे छोटी या भाज या संख्या दो होती है तो हम देखेंगे क्या या संख्या दो से कटेगी तो दोस्तों दो से कटने का नियम होता है जिस भी संख्या की क्या या संख्या तीन से कटेगी तो तीन से कटने का नियम होता है जिस भी संख्या के अंको का योग तीन से कड़ जाता है तो वो संख्या भी तीन से कड़ जाती है तो चलिए इस संख्या के अंको को जोड़ते हैं और देखते हैं क्या तीन से कड़ता है तो देखिए इस दो में इस एक को जोड़ेंगे तो कितना होगा तीन होगा और तीन में इस साथ को जुड़ेंगे तो दस होता है तो दस तो तीन से कटता नहीं है इसलिए यह भी संख्या तीन से नहीं कटेगी तो अब हम देखेंगे क्या यह संख्या पांच से कटेगी तो दोस्तो पांच से कटने का नियम होता है जिस भी संख्या की क्याई के अंक 0 रहता है या 5 रहता है तो वो संख्या 5 से कट जाती है लेकिन इस संख्या की क्याई के अंक यह पर साथ है इसलिए यह संख्या 5 से नहीं कटेगी तो अब हम देखेंगे क्या यह संख्या साथ से कटेगी तो हाँ दोस्तो यह संख्या साथ से कट जाएगी तो चलिए इसको हम साथ से कटा देते हैं ध्यान दीजेगे दोस्तो देखिए यहाँ पर तो एकिस है तो यह एकिस इस साथ से तीन बार में कट जाएगा से कटेगी तो 31 को 31 से कटा देंगे तो यहीं एक बार में कट जाएगी अब कुछ इस परकाशन हम यहाँ पर लिखेंगे ध्यान दीजिएगा 270 बराबर देखिए दोस्तों, 270 जो यहाँ संख्या एक बार 7 से कटा है और एक बार 31 से कटा है तो इन दोनों को क्या करेंगी यहाँ पर गुणे के रुप में लिखेंगे तो चलिए रिखते हैं साथ गुणे एक तीस तो दोस्तो जो यह आगया न साथ गुणे एक तीस यही क्या हो गया इस दोसो सत्र का अभाज्य गुडन खंड यानी की प्राइम फेक्टर छो गया